पिछले एपिसोड में आपने देखा कि खनक जनक को बताती है कि वो भी नागिन है और जनक के माँ बाप और खनक के माँ बाबा बहुत अच्छे मित्र थे और कैसे बहुत साल पहले इसी पलाश ने धोखे से खनक के माँ बाबा को मार डाला था और तब से खनक पलाश से बदला लेना चाहती है और जनक और खनक में प्रेम हो जाता है। तभी नील जनक को आकर पलाश की असलियत बताता है और तीनों नागलोक चले जाते हैं और नील जनक को उसकी शक्तियां लौटा देता है और तीनों मिलकर पलाश को मारने की योजना बनाते हैं। अब देखिए आगे की कहानी। जनक सामने बंधा पड़ा था और अपनी शक्तियों से रस्सी को खोलना चाह रहा था, पर वो ऐसा नहीं कर पा रहा था।
क्या हुआ जनक? तुम्हारी शक्तियां काम नहीं कर रही? कहीं ऐसा तो नहीं है कि इस नन्हे नाग नील ने तुम्हारे साथ धोखा किया है?
और नील हंसने लग जाता है,
<laughs> नील, तुम आखिर तुमने ऐसा क्यों किया?
जोर से रोते हुए,
मुझे माफ कर दो शेषनाग, मैं मजबूर था, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। <laughs>
और तभी अचानक से हंसने लगता है।
<laughs> तुझे क्या लगा मैं ऐसे ही रहूंगा तेरे आगे? अरे पागल शेषनाग, तू कभी समझ ही नहीं पाया ये सारा बिछाया जाल मेरा ही था। क्या मतलब? मैं बताता हूँ, ये छोटा नाग नील है ना, तेरा दोस्त, वो असल में मेरा बेटा है और मैं उसका दुष्ट पिता। <laughs> क्या नील, क्या ये सच है? मुझे लगा कि तुम मुझे समझते हो। मूर्ख शेषनाग, कोई अपना राज्य छोड़कर जाता है क्या? वो भी ऐसे दोस्त को देकर जो इस नागलोक को पाने के लिए सालों से तड़प रहा हो। मैं सुनाता हूँ तुम्हें एक कहानी। जब मैंने नागलोक पर हमला किया था और नागराज और नागरानी बच गए थे, तब उन्होंने एक कवच बनाकर नागलोक को सुरक्षित कर दिया था ताकि मैं इसमें प्रवेश न कर सकूं। पर उन बेचारों को पता ही नहीं था कि मैं तब नागलोक में ही छिपा था और फिर मैंने तुमसे दोस्ती की और बस मौके की तलाश में ही रहता था कि कब तुम अपनी मर्जी से ये राजपाट मुझे दे दो। और फिर उस दिन मैंने तुम्हें परेशान देखकर तुम्हारे दिमाग में प्यार का कीड़ा डाल दिया और तुम मेरी सभी बातों में आ गए और मौका पाकर मैंने तुम्हारी शक्तियों वाली बोतल ही बदल दी। अब तुम केवल एक कमजोर लड़के ही हो शेषनाग, और अब इस खनक को मैं अपनी रानी बनाऊंगा। वैसे मुझे नील ने बताया कि ये वही भविष्यवाणी वाली लड़की है जो मेरा अंत करने आई है। <laughs> कोई नहीं, इतनी खूबसूरत लड़की के हाथों तो मैं मरना भी पसंद करूँगा। बाबा आप खनक को यहाँ से ले जाइए, मैं इस बेवकूफ़ शेषनाग को संभाल लूँगा।
और पलाश खनक को उठाकर ले जाता है। छोड़ छोड़ मुझे दुष्ट हत्यारे, जिसने मेरे माँ बाबा को मार डाला, मैं उसकी रानी कभी नहीं बनूँगी।
चुप कर, मेरे साथ चलो, वरना तुम्हारे माँ बाप की तरह मैं तुम्हारा भी फन को चल दूँगा।
और उधर नील शेषनाग के पास जाकर उसे मारता है।
तेरे बाबा ने मेरे बाबा को यहाँ से निकाला था ना, अब देख मैं कैसे तुझसे बदला लेता हूँ। तुम गलती कर रहे हो छोटे।
तभी शेषनाग के पास एक पीली रोशनी आती है।
उठो बेटा, उठो, तुम कमज़ोर नहीं पड़ सकते हो। मैं हूँ तुम्हारा पिता नागराज। इस नील ने चाल चलकर तुम्हारी नाग शक्ति की जगह बदल दी थी। तुम्हारी असली शक्ति पलाश के सिंहासन के नीचे छिपी हुई है। तुम उठो और खत्म कर दो इन दोनों को।
इतना सुनते ही शेषनाग को जोश आ जाता है और वो चिल्लाते हुए उठकर खड़ा हो जाता है।
अच्छा, तो मेरे सामने शक्ति दिखाएगा, रुक अभी बताता हूँ तुझे।
और नील शक्ति से जनक के ऊपर वार करता है, मगर जनक उछलकर पलाश के सिंहासन के पास कूदकर चला जाता है और उसके नीचे रखी शक्तियों भरी बोतल को निगल जाता है।
नहीं, तुम्हें नहीं मिल सकती थी।
जनक शक्तियां पाते ही शेषनाग के रूप में आ जाता है और नील के सामने एक बहुत बड़ा काला नाग खड़ा होता है।
बच्चे, मैंने कहा था ना, तू गलत कर रहा है।
शेषनाग अपनी पूंछ से नील पर वार करते हैं और वो घायल होकर बेहोश हो जाता है और शेषनाग उसे कंधे पर उठाकर खनक को ढूँढने लग जाते हैं। वहां पलाश ने एक गुफा में खनक को कैद कर दिया था और उसे अपनी शक्तियों के बने गोले से बाँध दिया था। शेषनाग खनक को ढूंढते हुए उस गुफा के पास जाते हैं और वहां खनक की आवाज सुनते हैं। बचाओ, बचाओ मुझे जनक, कहाँ हो तुम? पलाश खनक के नजदीक बढ़ रहा था और जैसे ही खनक को छूने जाता है तभी शेषनाग नील के शरीर को गुफा के अंदर फेंक देता है। पलाश नील के पास जाकर रोता है।
नील बेटा, बेटा उठ, क्या हुआ तुझे? चिंता मत कर, ये बस बेहोश हुआ है। मैं तुझ जैसा नहीं हूँ। तेरी मेरी लड़ाई में मैं इसे नहीं मारना चाहता हूँ।
और पलाश गुस्से से शेषनाग पर आक्रमण करता है। दोनों में घमासान युद्ध होता है। कभी पलाश शेषनाग पर लाल रोशनी फेंकता है तो कभी शेषनाग हरी रोशनी फेंक रहे थे। पलाश ने गुफा में छिपी तलवार निकाली और उससे लड़ने लगा। तब शेषनाग ने भी जादू से हथियार बना लिया और वो भी लड़ने लगे। दोनों में तेज लड़ाई हो रही थी, मगर पलाश पर शेषनाग की किसी भी वार का असर नहीं हो रहा था कि तभी खनक के कान में एक आवाज आती है जो सुमित्रा की आवाज थी। मेरी बिटिया, ये वक्त यूं हारने का नहीं है। तुझे पलाश की कैद से खुद को छुड़ाकर शेषनाग की मदद करनी होगी और तू भूलना मत, इस पलाश का वध तुझे ही करना है।
पलाश की सारी शक्तियां उसकी सिर के बीचों बीच है। यदि तू वहां मारेगी तो ही ये मरेगा, वरना इसकी मौत नहीं होगी। और खनक पूरी ताकत लगाकर पलाश की कैद से निकलने की कोशिश करती है, पर नहीं निकल पाती। तभी खनक देखती है कि जमीन पर पड़े नील को होश आ जाता है और वो शेषनाग पर हमला करने के लिए उठता है, मगर खनक उसे अपने पास बुलाती है। देखो नील, तुम्हारे मन में पलाश ने क्या जहर भरा है मैं जानती हूँ, मगर मैंने तुम्हें देखा है, तुम बुरे नहीं हो, तुम अच्छे नाग हो।
ये तुम क्या बकवास कर रही हो? मैं मेरे बाबा का ही साथ दूंगा।
नील, जरूरी नहीं है कि जहरीले सांप का बेटा भी जहरीला ही निकले। तुम अभी भी अच्छा काम करके शेषनाग की भक्ति कर सकते हो। उधर पलाश शेषनाग पर आक्रमण करके उन्हें गिरा देता है और तलवार उनकी छाती में मारने ही वाला था कि तभी नील की मदद से खनक ने खुद को छुड़ा लिया और अपनी आंखों से एक नीली शक्ति पलाश के सर पर मारी। जैसे ही पलाश के सिर पर चोट लगी तो उसका सिर बुरी तरह से चकरा गया और वो दूर जाकर गिर पड़ा।
नील, तूने अपने बाप को धोखा दिया, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
शेषनाग और खनक दोनों मिलकर पलाश के सर पर चोट मारते हैं। भूल मत पलाश, इतिहास दोहराया जा रहा है। तूने भी ऐसे ही मेरे मासूम माँ बाबा को मार डाला था, मगर तेरा बेटा ऐसा नहीं है, वो तो बुराई का अंत कर रहा है।
मुझे माफ करना आप सभी, मैं शक्ति के लालच में अंधा हो गया था, पर अब मैं जा रहा हूँ। मुझे माफ करना बेटा।
और पलाश रोता हुआ तड़प तड़प कर मर जाता है। नील भी पलाश के पास जाकर रोने लगता है और वचन देता है कि अपने आगे की जिंदगी में शेषनाग की रक्षा करेगा। जनक और खनक एक दूसरे से गले लगते हैं और खुशी-खुशी शेषनाग नागलोक को फिर से संभाल लेते हैं। पूरा नागलोक शेषनाग और खनक का स्वागत करता है।
ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरी देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल love city और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी कोई भी स्टोरी आपसे मिस ना हो जाए।